नमस्कार दर्शकों यूट्यूब के मेरे चैनल में आपका स्वागत है। अब मैं आपसे चर्चा करूँगी तुला राशि का सितंबर 2018 का राशिफल कि तुला राशि वालों को सितंबर माह में क्या क्या फल मिलेगा। सबसे पहले हम चर्चा करें कि तुला राशि के लिए ग्रह गोचर क्या बना हुआ है। तुला राशि के लगन में इस समय जो है तुला राशि में गुरु व शुक्र की युति चल रही है, जो कि एक शंख योग बना रहा है। साथ ही दूसरा भाव खाली है, तीसरे भाव में जो है धनु राशि में जो है शनि बैठा है और जो चौथा भाव है उसमें उच्च राशि में मकर में मंगल के साथ केतु की युति है। दशम भाव में जो है राहु बैठा है और एकादश भाव में जब महीना स्टार्ट होगा सितंबर का, तब सूर्य व बुध की युति होगी, जो आगे चल के 18 सितंबर के बाद जो है द्वादश भाव में चली जाएगी। अब हम बात करते हैं कि वृश्चिक तुला राशि वालों के लिए ओवरऑल समय कैसा बना हुआ है। अगर हम सबसे पहले देखें तो तुला राशि वालों के लगन में षष्ठेश गुरु चल रहा है और षष्ठेश गुरु के साथ अष्टमेश शुक्र भी चल रहा है। तो ये स्थिति जो है, जो नौकरी में लगे हुए हैं या जिनका कोई प्रॉपर्टी वगैरह का काम है, उनके लिए काफ़ी अच्छी स्थिति बनी हुई है, क्योंकि प्रॉपर्टी से और आपकी कोई पेरेंटल प्रॉपर्टी से, संपत्ति से से पैसा आने की बहुत अच्छी स्थिति बनी हुई है। और साथ ही आपका इस समय जो है तुला राशि वालों का जो है हेल्थ भी बहुत अच्छी रहेगी, क्योंकि शुक्र जो है उनकी कुंडली में लग्नेश भी है, अष्टमेश भी है, हेल्थ भी अच्छी रहेगी। और अगर आपका पैतृक संपत्ति का कोई कोर्ट केस चल रहा है और पैतृक संपत्ति का कोई आपके परिवार में बात चल रही है कि पैतृक संपत्ति का कोई बंटवारा हो रहा है, तो उसके आपको अच्छे रिजल्ट मिलने वाले हैं। पर इन्हीं गुरु शुक्र की युति का एक नेगेटिव प्रोस्पेक्ट ये भी है कि गुरु तो आपका षष्ठेश है और शुक्र जो आपका अष्टमेश है, तो ये युति आपके लगन पर हेल्थ के हिसाब से सही नहीं है, क्योंकि हेल्थ में अगर दो षष्ठेश और अष्टमेश बैठ जाएं तो आपका हेल्थ का विशेष रूप से ध्यान रखना पड़ेगा। जिनको डायबिटीज़ है वो अपने डायबिटीज़ कंट्रोल रखें और जिनको बीपी है वो अपना बीपी को कंट्रोल रखने की कोशिश करें। साथ ही ये तो हुई गुरु और शुक्र की युति। इसके बाद हम चर्चा करें शनि की। शनि आपके तुला लगन वालों के लिए बहुत योगकारी स्थिति में है, क्योंकि शनि तीसरे भाव में बैठा हुआ है। तीसरे भाव में बैठ के शनि पंचम भाव में अपनी राशि को देख रहा है। इस प्रकार ये संकेत दे रहा है कि आपको अपनी संतान के संबंध में से शुभ फल मिलेंगे। आप जो विद्यार्थी अपनी परीक्षा के बारे में अच्छा रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि विद्यार्थियों का पढ़ने में बहुत मन लगेगा। और साथ ही जो लोग नौकरी के प्रयत्न कर रहे हैं उनके लिए भी बहुत अच्छा समय चल रहा है, क्योंकि फोर्थ हाउस में मंगल भी मकर राशि का बैठा है, जो आपके दशम भाव को दृष्टि दे रहा है, जो इस बात का संकेत है कि अगर आप किसी नौकरी वगैरह के लिए प्रयास कर रहे हैं तो आपका जो है सफलता मिलने के चांसेस ही हैं। साथ ही षष्ठेश गुरु लगन में है, जो इस बात का संकेत दे रहा है कि जो वर्तमान में नौकरी कर रहे हैं तुला राशि के जातक, उनको नौकरी में बहुत अच्छा लग रहा होगा, वो अच्छा फील कर रहे होंगे और उनका मन भी नौकरी में लग रहा होगा। अभी तक जो उनका मन उचाट रहता था, ऐसी स्थिति नहीं है, क्योंकि गुरु शुक्र जो शुक्र बैठ कर जो है शंख योग बना रहे हैं। साथ ही अगर हम उनके एकादश भाव में बात करें तो उनके सरकारी कामों में भी बनने की स्थिति में तुला राशि वालों की बहुत अच्छी स्थिति बनी हुई है, क्योंकि लाभेश सूर्य खुद स्वराशि का है और लाभेश सूर्य के साथ नवेश बुध की भी होती है, यानी आपको हर काम में सफलता मिलेगी।
आपके शत्रु आपसे दब के रहेंगे। ओवरऑल आपका जो पराक्रम है इस तरीके से बन जाएगा कि आपका एक बहुत अच्छा समय, हम मान के चलें कि तुला राशि वालों का आने वाला समय तो अच्छा है ही, वर्तमान समय भी सितंबर का महीना उनके लिए काफ़ी चीज़ें लेके आया है। पर 18 सितंबर के बाद थोड़ी सी स्थिति ये चेंज होगी कि 18 सितंबर के बाद सूर्य जो है आपका वो कन्या राशि में चला जाएगा। तो कन्या राशि में जब सूर्य चला जाएगा बारहवें घर में, तो वो हो सकता है सूर्य आपके खर्चे करा दे। ऐसी स्थिति में आपके खर्चे बढ़ने की संभावना है। आप हो सकता है आपको कभी कोई बुखार वगैरह हो जाए, आपका थोड़ा सा अपने मित्रों से दोस्ती, जिन जो आपके दोस्त हैं उनसे थोड़ी दुश्मनी होने की संभावना है, किसी बात पे कलह हो जाए, क्योंकि बारहवें घर का सूर्य हम उचित नहीं मानते। साथ ही बारहवें घर में सूर्य जा रहा है तो आपको अपनी आंखों का विशेष रूप से ध्यान रखना पड़ेगा। जो आंखों का काम ज़्यादा करते हैं या जो कंप्यूटर वगैरह से जुड़े हैं वो बार बार उठें और अपनी आंखों को साफ पानी से धोएं, क्योंकि बारहवें घर का सूरज जनरली आंखों की प्रॉब्लम दे देता है। साथ ही जो कि बुध चला जाएगा बारहवें घर में, तो वो कि आपका भाग्येश होकर बारहवें घर में जाएगा, जो इस बात का संकेत दे रहा है कि आप अगर आप कोई विदेश यात्रा करना चाहें या कहीं बाहर की यात्रा पर जाना चाहें तो ऐसे अठारह सितंबर के साथ आप यात्रा में जाने के लिए बड़ा शुभ समय बना हुआ है और उस यात्रा से आपके भाग्य में भी वृद्धि होने की संभावना बनी हुई है। इस प्रकार तुला राशि के लिए जहाँ गुरु व शुक्र अच्छा संकेत दे रहे हैं, वहाँ शनि भी उन्हें नई अपॉर्चुनिटी दिखा रहा है, उनके पराक्रम में वृद्धि कर रहा है, नौकरी के क्षेत्र में सफलता दे रहा है, शत्रुओं को दबा रहा है और साथ ही सूर्य बुध इस बात का संकेत दे रहे हैं कि उनको सरकारी काम में सफलता मिलेगी। हाँ, उनके जो चौथे भाव में मंगल केतु के साथ बैठा है, जो उनको गुस्से की मात्रा थोड़ी ज़्यादा बढ़ा देगा, उनको जरा गुस्सा ज़्यादा आएगा। साथ ही मंगल केतु की की युति का संबंध आपके सप्तम भाव से भी है, तो हो सकता है कभी-कभी आपका जीवन साथी से किसी बात पे विवाद हो जाए, तो आप अपने थोड़े परिवार के पक्ष में थोड़ा सतर्क रहिए और तुला राशि वाले अपनी हेल्थ का ध्यान रखें। हेल्थ के लिए गुरु और शुक्र का उनकी लगन पर गोचर सही नहीं है। ओवरऑल उनके काम के हिसाब से, नौकरी के हिसाब से, बिजनेस के हिसाब से, यात्रा के हिसाब से सितंबर का महीना उनके लिए बहुत अच्छा है। इसके साथ ही दर्शकों, मैं अपना वीडियो समाप्त करती हूँ। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए कृपया इसे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।